नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल DUBuddy पे। फ्रेंड्स, आज से यानी 26 सितंबर 2022 से जो Delhi University का csas phase 2 है उसकी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएंगी। मतलब पहले जो रजिस्ट्रेशन हो रखी है नेक्स्ट फेज आपका फेज़ टू स्टार्ट हो जाएगा। उसी पोर्टल पे लॉगिन करके आगे आपको अपनी College+Course preferences चूज़ करनी पड़ेंगी। और यार ये पहले ही बता दूं, जिन-, जिन्होंने अभी तक रजिस्टर नहीं किया है तो आप अभी भी रजिस्टर करोगे तो फेज़ टू और फेज़ वन एक ही साथ रजिस्टर कर सकते हो। और दस अक्टूबर तक लास्ट डेट है, तो कमेंट्स में ये पूछना स्टार्ट मत कर देना फेज़ वन बंद हो गया क्या, फेज़ वन बंद हो गया क्या। Phase one plus phase two आप दोनों चलेंगे, दस अक्टूबर तक आप रजिस्टर कर सकते हो। अब हम वापस आते हैं कि जो फेज़ टू है उसमें आपको क्या करना पड़ेगा। देखिए यार, फेज़ टू में आपको College+Course preferences देनी होंगी कि मैं फर्स्ट प्रेफरेंस पे रामजस कॉलेज से, अ, पोल साइंस ऑनर्स करना चाहता हूँ, सेकंड प्रेफरेंस से मैं रामजस कॉलेज से हिस्ट्री ऑनर्स करना चाहता हूँ, थर्ड प्रेफरेंस में मैं केएमसी से बीकॉम प्रोग्राम करना चाहता हूँ। तो ऐसे करके आपको अपनी प्रेफरेंसेस देनी पड़ेंगी। College+Course की एक ही साथ देनी पड़ेंगी, ठीक है, College+Course की। लेकिन दिक्कत यह है कि अगर आपने प्रेफरेंसेस में कुछ गड़बड़ कर दी, मतलब आपने अच्छे कॉलेज की प्रेफरेंस पहले नहीं दी, एवरेज कॉलेज की दे दी, बिलो एवरेज की दे दी, और वो आपकी, आपके प्रेफरेंसेस में वो ऊपर आ रहा है और आपको एक बार अगर वो अलॉट हो गया तो फिर आप चेंज नहीं कर पाओगे नीचे की तरफ। ऊपर की तरफ तो आप कभी भी अपग्रेड कर पाओगे। एक बार फिर से समझाता हूँ। मान लो दयाल सिंह एक कॉलेज है, बिलो एवरेज या एवरेज कॉलेज में आप लगा लो। दयाल सिंह में आपने एक कोर्स, अ, हिस्ट्री ऑनर्स मान लेते हैं, शायद होगा दयाल सिंह में। हिस्ट्री ऑनर्स आपने दयाल सिंह में फिल कर दिया, लेकिन आपने वो फिल करके अपनी फर्स्ट प्रेफरेंस पे रख दिया। अगर आप उसको फर्स्ट प्रेफरेंस पे रखते हैं और जिस टाइम आपकी सीट्स अलोकेट होंगी तो आप फिर नीचे वाली जो भी कॉलेजेस बचे हैं उसमें चेंज नहीं कर पाओगे। नीचे वाली प्रेफरेंसेस दो नंबर पे मान लो आपने एस आर सी सी से बी कॉम ऑनर्स फिल किया है, तो आप एक नंबर अगर मिल गई तो दो नंबर वाली प्रेफरेंस पे नहीं आ पाओगे, तीन चार पे नहीं आ पाओगे। लेकिन इसका जस्ट उल्टा है, अगर आपने एक प्रेफरेंस फिल की है, वो आपकी सिक्स नंबर प्रेफरेंस है, छः नंबर प्रेफरेंस में आपने ये रख दिया कि मैं दौलत राम से, अ, इंग्लिश ऑनर्स करूँगी, दौलत राम से इंग्लिश ऑनर्स में छः नंबर पे आप कर रहे हो तो आप पाँच चार तीन दो एक ऊपर की तरफ अपग्रेड कर पाओगे, नीचे की तरफ डाउनग्रेड नहीं कर पाओगे जब सब्सिक्वेंट आपका नेक्स्ट काउंसलिंग का राउंड आएगा। आई होप पहले तो ये चीज़ समझ आ गई कि कैसे सिस्टम होने वाला है। तो प्रेफरेंस सेलेक्ट करने में छोटी सी गलती आपको आपके मार्क्स को बेकार बना देगी। अच्छा कॉलेज मिलने वाला था, एक एवरेज या बिलो एवरेज कॉलेज में आप लैंड करोगे। दूसरी चीज़ जो बच्चों की डाउट होती है कि भैया कॉलेज को प्रेफरेंस दें या कोर्स को प्रेफरेंस दें, तो यार, अ, इसके ऊपर ये है कि तीन टाइप के बच्चे मैंने देखे हैं जो मेरे पास आते हैं।
एक मैं उनको कोर्स लवर बोलूँगा फर्स्ट वालों को, भाई कोर्स बीकॉम ही चाहिए, कॉलेज कोई सा भी हो चलेगा, क्योंकि हमें सीए करना है, ये करना है, वो करना है। तो यार आप तो कोर्स लवर हो गए तो बात ही नहीं होती कि आपको कॉलेज पे चेंज करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आप कोई भी कॉलेज में लैंड हो, अगर जिसको सीए करना है उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कहाँ पे उसको कॉलेज मिल रहा है। तो आप स्टिक रह सकते हैं अपने कोर्स के साथ। अगर आपको फर्दर उसी में मास्टर्स करने का प्लान है, मान लो मैथ्स में ही आपको एमएससी करनी है आगे चल करके, फिजिक्स में ही आपको एमएससी करनी है, या फिर सीए वगैरह करना है, एमकॉम करना है, तो फिर कोर्स चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कॉलेज से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, थोड़ा सा पड़ता है, और तीन साल बाद आपकी किसी भी डिग्री पे आपके कॉलेज का नाम नहीं आएगा। सेकेंड टाइप के बंदे होते हैं कि भैया डिग्री दिलवा दो, अभी तो हमने ज़िंदगी का इतना सोचा नहीं है कि हम आगे कलेक्टर बनेंगे या फिर आगे हम रिसर्च करेंगे, एमएससी करेंगे, क्या करेंगे, बस डिग्री दिलवा दो फिर देखेंगे। तो यार वो बंदे मुझे लगता है कि उनके पास एक बेटर चॉइस होती है अपने कोर्सेज में स्विच करने की। जैसे मैं था, मैं साइंस बैकग्राउंड से आता था, तो मैंने क्या किया कि मुझे फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स ऑनर्स रामजस में कोई सा नहीं मिल रहा था मेरी कट ऑफ के हिसाब से, तो मैंने एक कोर्स होता है फिजिकल साइंस विद केमिस्ट्री, मैंने वो ऑप्ट कर लिया ताकि मैं नॉर्थ कैंपस में रह पाऊँ, उसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स तीनों पढ़ने को मिल जाते हैं। और बाद में मेरे लिए ऑप्शंस थे कि जब मैं मास्टर्स करूँगा तब देख लूँगा फिजिक्स से करना है, केमिस्ट्री से करना है, मैथमेटिक्स से करना है। तो आप थोड़े से रिलेवेंट कोर्सेज में स्विच कर सकते हो। सेम वे जो हिस्ट्री ऑनर्स हो गया, पोल, पोल साइंस ऑनर्स हो गया, जितने भी बीए ऑनर्स वाले कोर्सेज हैं वो बीए प्रोग्राम में स्विच कर सकते हैं। मान लो आपको हिस्ट्री ऑनर्स करना है, हिस्ट्री ऑनर्स मिलते मिलते आप पहुंच गए साउथ कॉलेज में, कोई भी साउथ का आप लगा लो, मोतीलाल लगा लो, लेकिन वहीं आप बीए प्रोग्राम करोगे, इंग्लिश प्लस हिस्ट्री मिल गया आपको, वो आपको मिरांडा हाउस में ही मिल गया। तो आई होप आप समझ रहे हो बात कि कैसे आप थोड़ा बहुत स्विच कर सकते हो अगर ज़िंदगी में अभी तक आपने ये डिसाइड नहीं किया है कि भैया करना यही है। और वो लोग बहुत आगे जाते हैं जो कॉलेज में आके डिसाइड करते हैं कि करना क्या है। सो डोंट वरी, अभी भी आप आके डिसाइड कर सकते हो। तीसरे टाइप के बंदे होते हैं, भाई तू एक काम कर, तू हमें एडमिशन दिलवा दे, हमें ना तो कॉलेज से मतलब है ना कोर्स से मतलब है, हमें एडमिशन दिलवा दे तू। तो यार वो उस टाइप के बंदों को पता है कि कैसे कोर्सेज सेलेक्ट करने हैं, संस्कृत ऑनर्स हो गया, बुद्धिस्ट स्टडीज़ हो गया, अरेबिक वगैरह, जो भी ऐसे लिस्ट जो बच्चे लेते हैं, लिस्ट टेकन कोर्सेज, उनमें आप एनरोल करेंगे तो वहाँ पे आपके चांसेस बहुत ज़्यादा और 90 टू 95% हो जाएंगे, सिर्फ और सिर्फ आपको कॉलेज चाहिए तो। तो यार देखिए थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होने वाला है एंड आई थिंक ये वीडियो थोड़ी बहुत आपकी हेल्प करने वाली है इस चीज़ को डिसाइड करने में कि कैसे आपको आपकी प्रेफरेंसेस रखनी चाहिए। DUBuddy APP में प्रेफरेंस लिस्ट का ऑप्शन अवेलेबल है, वहाँ पे आकर के आप अपनी प्रेफरेंस लिस्ट, अभी तक हमने सिर्फ और सिर्फ कोर्स में कैसे आपको कॉलेजेस चूज़ करने चाहिए ये लगा रखी है, लेकिन कल तक हम आपकी पर्सनलाइज्ड प्रेफरेंस लिस्ट देने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ आप हमारे साथ पर्सनल काउंसलिंग बुक करके भी अपनी प्रेफरेंस सीट अपडेट कर सकते हैं Delhi University के पोर्टल पर, और मैं खुद आपकी हेल्प करने वाला हूँ वहाँ पे बैठ करके। अगर आपको रिक्वायरमेंट लगती है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जा करके आप DUBuddy APP पे डाउनलोड करके अपना सेशन बुक कर सकते हैं।
यार आप लोगों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी कि अगर आपको ये चेक करना है कि आप किस कोर्स में कहाँ पे लैंड कर रहे हैं, कितनी रैंक पे आ रहे हैं, तो वो आप DUBuddy के कॉलेज प्रिडिक्टर में कर सकते हैं, जैसे आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। साथ ही साथ अपना कॉलेज भी प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि उस रैंक के बेसिस पे कौन सा कॉलेज मिलने के आपके चांसेस हैं। और ये फीचर आ, कोई लास्ट ईयर की कट ऑफ्स के बेसिस पे नहीं है, बाकी लोगों की जो रैंक्स है उससे रिलेवेंट है, तो बहुत ज़्यादा हाई लेवल इसकी एक्यूरेसी आप मान सकते हैं। सो फ्रेंड, बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। Delhi University से रिलेटेड इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए DUBuddy चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।